किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम सरसों की खेती के बारे में बात करेंगे। सरसों में 30 से 50 दिन के बीच में कौन-कौन से कार्य करना चाहिए जिससे सरसों में ज़्यादा शाखाएँ निकलें, सरसों का पौधा अच्छे से ग्रोथ करे, सरसों में फल फूलों का विकास बेहतर तरीके से हो और अंत में हमारी पैदावार ज़्यादा निकले। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में आए घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए जिससे हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आपको जानकारी मिल पाए। किसान भाइयों, अधिकतर क्षेत्रों में सरसों की फसल 25 से 30 दिनों के आसपास चल रही है। वहीं कुछ क्षेत्रों में जहां पर सरसों की अगेती बुआई हुई थी, वहां पर सरसों की फसल में अब फूल निकलना भी शुरू हो चुके हैं। किसान भाइयों, सरसों की फसल जब 30 से 50 दिन के बीच में आती है, यह स्टेज सबसे महत्वपूर्ण स्टेज मानी जाती है, क्योंकि इस समय सरसों का पौधा ग्रोथ पर होता है। सरसों में नई नई शाखाओं का निर्माण होना शुरू होता है। अगर सरसों में ज़्यादा शाखाएँ निकलेंगी तो ज़्यादा फूल भी आएंगे और अंत में ज़्यादा फलियां भी बनेगी। तो इस समय फसल में कुछ ज़रूरी काम करने चाहिए। किसान भाइयों, अगर आपने इस समय सही खाद का प्रयोग कर लिया है तो सरसों में ज़्यादा फुटाव देखने को मिलता है। किसान भाइयों, अधिकतर ही किसान भाई सरसों में यूरिया का प्रयोग भी करते हैं। अगर आपने पहले पानी के साथ यूरिया का प्रयोग किया है और अगर आप इस समय भी यूरिया देना चाहते हैं तो भी आप यूरिया की कम मात्रा का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, अगर आपकी सरसों में पूर्ण रूप से फूल आ चुके हैं, यानी कि 50 से 70 प्रतिशत तक आपकी सरसों में अगर फूल आ चुके हैं तो आप भूल कर भी यूरिया का प्रयोग ना करें, अन्यथा यूरिया आपकी फसल में ज़्यादा फ़ायदा नहीं करेगा। इसके अलावा अगर आपने अभी तक सल्फर का प्रयोग नहीं किया है तो इस समय आप सल्फर दानेदार का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर सरसों की जड़ों का विकास बेहतर तरीके से नहीं हुआ है तो आप माइक्रोराइजा का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप बायोविटा या सागरिका का प्रयोग भी यूरिया के साथ कर सकते हैं। ज़रूरत के अनुसार ही आप खाद उर्वरकों का प्रयोग करें। इसके अलावा इस समय सरसों में सिंचाई प्रबंधन भी सही तरीके से होना बेहद ज़रूरी होता है। किसान भाइयों, इस समय आपकी फसल में अगर फूल निकलना शुरू हो चुके हैं तो जब 20 से 25 प्रतिशत तक फूल निकल जाते हैं उस समय आप सिंचाई कर सकते हैं। इस समय पौधे में नमी बनाए रखने की ज़रूरत होती है, इसलिए आप इस समय अपनी मिट्टी के अनुसार सिंचाई भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस समय सरसों में किसी भी प्रकार से खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग ना करें। आपकी अगर सरसों में खरपतवार का प्रकोप नज़र आ रहा है तो आप निराई गुड़ाई के सहारे खरपतवारों को ख़त्म कर सकते हैं। तो इन बातों का ध्यान आप सरसों में रखिए, जिससे अंत में जो सरसों का उत्पादन है वो आप आसानी से ज़्यादा ले पाएंगे। उम्मीद करता हूँ छोटी सी जानकारी अगर आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए। धन्यवाद। जय किसान।